सैंडविच तो आपने कई तरीके की बनाई होगी, लेकिन आज की ये जो सैंडविच है ना, वो बहुत ही ज़्यादा स्पेशल है, क्योंकि दो सैंडविच का मज़ा हमें एक ही सैंडविच में मिलेगा और ये टू इन वन सैंडविच इतनी ज़्यादा टेस्टी लगती है कि आपने इसे अगर एक बार बनाकर खाया ना तो आप सैंडविच हमेशा ऐसे ही बनाना पसंद करेंगे। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, बनाना भी आसान, चीज़ और पनीर दोनों का ही मज़ा मिलता है। तो चलिए फटाफट से बनाते हैं।
Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं अलका आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
सैंडविच बनाने के लिए हमें दो तरीके की स्टफिंग तैयार करना है। तो सबसे पहले हम पनीर को ग्रेट कर लेते हैं। जितनी ज़्यादा आपको सैंडविच बनाना हो उतना ज़्यादा पनीर को आप ग्रेट करके ले लें। अभी हम ग्रेट की हुई पनीर में बारीक कटी हुई प्याज डालेंगे, थोड़ी सी हरी मिर्च डालेंगे, थोड़ा सा चिली फ्लेक्स, अगर तीखा नहीं पसंद है तो चिली फ्लेक्स ना डालें, थोड़ी सी हरी धनिया डालेंगे और नमक बहुत ही थोड़ा सा, यानी कि स्वादानुसार नमक डालना है। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये पनीर की लाजवाब से स्टफिंग तैयार है। अभी हम चीज़ की स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। तो चीज़ को भी हमें ग्रेट करके ही लेना है। जितनी ज़्यादा सैंडविच बनाना हो उतना ही चीज़ को भी ग्रेट कर लें, यानी कि जितना हमने पनीर को ग्रेट किया है बिल्कुल उतना ही चीज़ को ग्रेट करना है। ग्रेट की हुई चीज़ में बारीक कटी हुई प्याज डालेंगे, थोड़ी सी हरी मिर्च, थोड़ी सी हरी धनिया, चिली फ्लेक्स और थोड़ा सा नमक। चीज़ में नमक होता है तो बहुत ही थोड़ा सा डालना है। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। बिल्कुल वही चीज़ें इसमें डली हैं जो पनीर में डली है। तो दोनों ही स्टफिंग तैयार है। अब हम सैंडविच बनाते हैं। एक सैंडविच बनाने के लिए हमें तीन ब्रेड की स्लाइस चाहिए। तो ब्रेड की स्लाइस में हमें लगाना है सॉस। अपने मनपसंद सॉस लगाएं, तीखा पसंद है तो तीखा, मीठा पसंद है तो टमाटो केचप लगाएं। तीनों ही ब्रेड की स्लाइस में हमें अपने पसंद के टमाटो सॉस या चिली सॉस लगा लेना है, जो भी आपको पसंद है वही लगाएं। तो दो में मैंने चिली सॉस लगाया है और एक में टमाटो केचप लगाया है। तो अभी इन ब्रेड की स्लाइस में स्टफिंग डालते हैं। तो सबसे पहले हम पनीर की स्टफिंग डाल रहे हैं और स्टफिंग थोड़ी ज़्यादा मात्रा में डालें ताकि ये सैंडविच खा करके मज़ा आ जाए। अपनी मनपसंद कोई वेजिटेबल्स डालें या बिना वेजिटेबल्स के भी इसे बना सकते हैं। मैंने खीरा, गाजर, टमाटर और प्याज के टुकड़े डाले हैं। तो अभी एक ब्रेड की स्लाइस को इसके ऊपर रखते हैं, यानी कि ये जो केचप लगा हुआ है इसको पलट कर रखेंगे और दूसरी साइड भी हमें केचप लगाना है। तो बीच में हमने टमाटो केचप वाली स्लाइस रखा है और बाकी ऊपर नीचे चिली सॉस की। दूसरी ब्रेड की स्लाइस में डालेंगे चीज़ की स्टफिंग। चीज़ की स्टफिंग भी थोड़ी ज़्यादा मात्रा में डालें ताकि ये सैंडविच खाने में एकदम टेस्टी बन जाए। अभी चीज़ के ऊपर आप चाहें तो अपने मनपसंद वेजिटेबल्स डालें या आप इसे ऐसे ही बना लें। चीज़ के ऊपर भी मैंने गाजर के टुकड़े, प्याज के टुकड़े, खीरा के टुकड़े और टमाटर के टुकड़ों का यूज किया है। अब इसके ऊपर तीसरी ब्रेड की स्लाइस को रखेंगे, थोड़ा हाथ से दबाते हुए इसे चिपका देंगे और अब हम इसे सेक लेंगे। आप चाहे तो तवे पर सेकें या ग्रिल मशीन में, दोनों ही जगह ये अच्छे से सिक जाती है। तो मैं इसे ग्रिल मशीन में सेक रही हूँ।
ग्रिल मशीन को थोड़ा सा घी या तेल लगाकर चिकना कर ले। अब हम इसमें सैंडविच रखेंगे और इसको अच्छे से दबाते हुए बंद करेंगे। ये काफ़ी मोटा हो गया है तो बंद करने में थोड़ी दिक्कत तो आएगी। इसे दबाते हुए अच्छे से इसे बंद कर दें और दो मिनट तक सिकने दें। दो मिनट में ये सैंडविच बहुत ही अच्छे से सिक जाती है। तवे पर सेक रहे हैं तो एकदम लो फ्लेम पर सेकें और अलट पलट कर दोनों साइड सेकें। ग्रिल मशीन में ये दोनों साइड एक साथ ही सिक जाती है और बहुत ही जल्दी से बनकर तैयार हो जाती है। तो आप भी इस तरीके से ये लाजवाब से सैंडविच ज़रूर बना करके खाएं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो इसे हम इसे कट कर देते हैं। आप चाहें तो इसके और छोटे टुकड़े कर सकते हैं। आप देख सकते हैं ये कितनी ज़्यादा टेस्टी लग रही है। इसे हम टमाटो केचप के साथ सर्व कर रहे हैं। आपको जो भी केचप पसंद हो उसी के साथ इसे खाएं। ये टेस्टी टेस्टी से सैंडविच गर्मा गर्म खाने में मज़ा आ जाती है। एक बार अगर इस तरीके से ये सैंडविच बनाकर खा लिया ना तो इसे आप बार बार बनाना पसंद करेंगे। अभी मैं इसे आपको तोड़ के भी दिखा देती हूँ और आपके मुंह में पानी भी ला देती हूँ। तो आप देख सकते हैं वेजिटेबल्स, चीज़ और पनीर सभी का बेस्ट कॉम्बिनेशन है। बहुत ही लाजवाब बनी हुई है, एकदम टेस्टी, जिसे खा करके मज़ा आ जाए और लगे कि हाँ कुछ खाया है। तो इसे ज़रूर बनाइएगा, खाइएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको चीज़ और पनीर की ये टू इन वन सैंडविच कितनी ज़्यादा पसंद आई। बनाइए, खाइए और टेस्ट पसंद आए तो रेसिपी को आगे भी ज़रूर शेयर कीजिए। दोस्तों, आपको ये लाजवाब सी चीज़ पनीर सैंडविच बनाने की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं ऐसी ही टेस्टी टेस्टी लाजवाब एकदम नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।